हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है इस H P जी के सीरीज़ में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हिमा फिजियोग्राफी ऑफ हिमाचल प्रदेश या geographical region of Himachal Pradesh. इसमें जो हम बा, हम करें हम बात करेंगे वो करेंगे कि हिमाचल प्रदेश में हिमाचल प्रदेश का जो जोग्राफिकल डिवीज़न है वो किस तरीके से है, यहाँ पर जो है कौन कौन सी रेंजेस आती है, उन सभी के बारे में बात करेंगे। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर जो है इंडिया का मैप लिया हुआ है। इसमें आप सभी देख सकते हैं कि अलग अलग रेंजेस है। शिवालिक रेंज रेंजेस हो गई, Dhauladhar, Pir Panjal, great Himalayan ranges, Zanskar ranges और लद्दाख रेंजेस। ये जो सभी रेंजेस है वो हिमालयन जो माउंटेन है उसका उसका पार्ट है। माउंटेन माउंटेन जो एक स्पेसिफिक जो है वर्ड स्पेसिफिक चोटी या फिर रेंज को नहीं बोला जाता है। इसमें जो है बहुत सारी रेंजेस को मिलाकर जो है एक माउंटेन बन माउंटेन बनता है। जो हिमालयास माउंटेन हिमालयास है या हिमालयन माउंटेन है उसमें जो है लद्दाख, जांस्कर, ग्रेटर हिमालयास, धौलाधार, पीर पंजाल, शिवालिक ऐसी बहुत सारी रेंजेस जो है आती हैं। अब बात करते हैं कि हिमा हिमालयास है जो वो है हिमालयास जो माउंटेन है उनका ओरिजिन कैसे हुआ। जो हिमालयास है वहाँ जो आज के जो हिमालयास है वहाँ पर जो है करोड़ों साल पहले हिमालयास नहीं होते थे, उनकी जगह पर होता था टेथिस जो सागर है वो होता था, और जो उसके जो नॉर्थ में है वो होता था अंगारा लैंड और जो साउथ है उसमें होता था गोंडवाना लैंड। जो वैगनार है उन्होंने अपनी थ्योरी दी थी, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी दी थी उन्होंने। तो जो उसमें है उन्होंने इस पूरे जो अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड और टेथिस सी है उसको पूरे को बोला था पेंजिया। और जो धीरे धीरे समय के साथ प्ले प्लेट टेक्टोनिक की वजह से जो अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड है वो एक दूसरे के निकट आते गए और निकट आने से जो है उसमें एक फोल्ड पड़ गया जो और जो फोल्ड पड़ा उससे जो हिमालयास है उनका ओरिजिन हुआ, इसलिए इन्हें फोल्डेड माउंटेन भी बोला जाता है। और जो हिमालयास है उनको अल्पाइन माउंटेन अल्पाइन के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि जो स्विट्ज़रलैंड है वहाँ पर एल्प्स पर्वत है उनका भी जो ओरिजिन हुआ है वो हिमालयास के ही टाइम पे हुआ है। और जो हिमालयास है उसमें जो सबसे जो नई या फिर जो जिसका जो सबसे लेट जो बनी है वो है शिवालिक रेंजेस। इसलिए जो समय समय पर यहाँ पर जो है मतलब जो ऐसी प्लेट टेक्टोनिक की वजह से जो है भूकंप या फिर लैंडस्लाइड ये सब देखने को मिलता है शिवालिक रेंजेस में। और ये जो है मतलब earth prone earthquake prone areas है, जोन फाइव में आता है शिवालिक रेंजेस या पूरा जो हिमालयास है वो, क्योंकि ये धीरे धीरे अभी भी बढ़ते ही इसकी जो हाइट है वो बढ़ती ही जा रही है। तो अब स्पेसिफिक हिमाचल प्रदेश के रिगार्डिंग बात करें तो जो हिमाचल प्रदेश है उसमें कौन कौन सी रेंजेस आती है।
वैसे तो जो हिमालयास है उनका जो डिवीज़न है वो होता है आउटर हिमालयास, जिनको शिवालिक रेंजेस कहा जाता है, लेसर हिमालयास, लोअर हिमालयास या सेंट्रल हिमालयास हो गया। फिर आता है हायर हिमालयास या ग्रेट हिमालयास, फिर आता है इनर हिमालयास या ट्रांस हिमालयास। जो इनर हिमालयास या ट्रांस हिमालयास है उसका जो मतलब उसका जो मतलब बहुत ही कम पार्ट जो हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलता है, क्योंकि जो हिमाल ट्रांस हिमालयास या इनर हिमालयास है उसमें जो जांस्कर रेंजेस है, उसकी जो जांस्कर रेंजेस है वो जो है हिमाचल प्रदेश की जो इंटरनेशनल बाउंड्री है वो बनाती है तिब्बत के साथ। और जो हिमाचल प्रदेश की जो लाहौल स्पीति और किन्नौर की सीमा है वो तिब्बत से अलग करती है जांस्कर रेंजेस। अब इन सभी के बारे में एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले आ जाता है शिवालिक, शिवालिक्स, सॉरी शिवालिक्स जिस जिसको कि मतलब लोअर हिमा आउटर हिमालयास भी बोला जाता है। आउटर हिमालय, आउटर रेंजेस या आउटर हिमालयास भी बोला जाता है। इसको जो है मैनाक पर्वत के नाम से भी जाना जाता है। इसमें आ जाती है, अब इसमें जो ज़िले है सिरमौर, सोलन, बिलासपुर ज़िले और ऊना, ये सभी आते हैं। सिरमौर में यहाँ का क्यारदादून आ गया, सोलन से नालागढ़ आ गया, ऊना और कांगड़ा से जसवान या नूरपुर, नूरपुर जो है आते हैं। शिवाल शिवालिक जो शब्द है उसका जो अर्थ है वो है शिव की जटाएँ। जो शिव की जटाएँ है वो भी, वो जो है बिखरी बिखरी हुई रहती है। उसी तरीके से जो ये शिवालिक जो रेंजेस है ये भी बिखरी बिखरी हुई हुई है। इनकी कोई मतलब ज़्यादा हाइट भी नहीं है। जो शिवालिक रेंजेस है इनकी जो हाइट आती है वो आती है साढ़े तीन सौ से पंद्रह सौ मीटर तक इनकी जो है हाइट आ जाती है। इसमें कांगड़ा, बिलासपुर, हमीरपुर, ऊना, सोलन, सिरमौर, मंडी और मंडी का जोगिंदर नगर आ जाता है। और ये जो है यंगेस्ट ऑफ हिमालयन फैमिली है कि मतलब ये जो हिमालयास है उसकी जो है सबसे यंग जो है रेंजेस है वो है शिवालिक रेंजेस। अब आ जाता है लेसर लेसर हिमालयास। लेसर हिमालयास जो है या फिर मिडल हिमालयास, इसमें जो है इसमें आ जाती, इसकी जो हाइट है वो आ जाती है पंद्रह सौ मीटर, पंद्रह सौ मीटर से पैंतालीस सौ मीटर। इसमें दो मेन रेंजेस आती है, धौलाधार और पीर पंजाल रेंजेस। जो हिम, लेसर हिमालयास है उसमें जो डिस्ट्रिक्ट आते हैं वो आते हैं चंबा, कांगड़ा, मंडी, हमीरपुर, बिलासपुर, शिमला, सोलन, सिरमौर, ये आते हैं। और जो शिमला का जो साउथ में जो चूड़ चांदनी जो चोटी है जिसकी हाइट तीन हज़ार छः सौ सैंतालीस मीटर है, वो भी वो भी जो है मिडल हिमालयास या लेसर हिमालयास में आती है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं धौलाधार हिमालयास के बारे में। धौलाधार, धौलाधार जो नाम है वो पड़ा है।
धौलाधार जिस पड़ा है उसको जो धौलाधार है उसे बोला जाता है सब वाइट पीक यानी कि सफ़ेद चोटी। और इसको जो है पहले बोला, इसको इसका जो दूसरा नाम है वो है मौलाग पर्वत। जो धौलाधार जो श्रेणी है उत्तराखंड के बद्रीनाथ से शुरू होती हुई हिमाचल प्रदेश में एंटर करती है और इसका जो मैक्सिमम पार्ट है वो कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट जो है मैक्सिमम रूप से धौलाधार में ही आता है। और इसको जो है अलग अलग नदियों द्वारा काटा जाता है। जैसे कि धौलाधार है, उसको जो है रामपुर के नज़दीक जब वो एंटर होती है धौलाधार उत्तराखंड से और जब वो शिमला में आती है, रामपुर में आती है तो उसको सतलुज नदी द्वारा काटा जाता है। लारजी में इसको काटती है ब्यास नदी और जो चंबा के दक्षिण पश्चिम में वहाँ पर इसको रावी नदी के द्वारा काटा जाता है। इसकी जो हाइट है धौलाधार की वो है पैंतालीस सौ पचास मीटर जो है इसकी हाइट है। इसमें चूड़, चूड़धार पर्वत श्रेणियाँ और नाम, ना, नाग टिब्बा जो है इसमें आती है। चूड़धार जो है मसूरी मसूरी जो पर्वत है, मसूरी उत्तराखंड में, उसका ही आगे मतलब एक विस्तृत जो रूप है वही चूड़धार है, जो कि शिमला और सिरमौर के बाउंड्री पर है। या फिर उसको शिमला या सिरमौर की बाउंड्री पर ही कंसिडर किया जाता है, या फिर मैक्स, उसका जो मैक्सिमम पार्ट है वो सिरमौर में आता है। अब बात कर लेते और जो धौलाधार पर्वत है वो कांगड़ा और चंबा के बीच में, कांगड़ा और चंबा के बीच में जो है सीमा विभाजन का काम करता है। फिर नेक्स्ट जो इसकी जो पार्ट है वो है पीर पंजाल रेंज, पीर पंजाल रेंज जो पीर पंजाल रेंज है वो जो है मैक्सिमम तो उसका पार्ट है जम्मू कश्मीर में आ, आता है। लेकिन जो चंबा है हिमाचल प्रदेश का डिस्ट्रिक्ट, उसका जो बॉर्डर है वो लगता है जम्मू कश्मीर के साथ, तो जो उसका कुछ पार्ट है वो चंबा में भी पड़ता है। तो पीर पंजाल है वो मैक्सिमम रूप से जो है चंबा में देखने को मिलता है। इसमें जो आपका रोहतांग पास भी आ जाता है। और इस जो पीर पंजाल है वो जो है सतलुज नदी जो है उसको अलग करती है ग्रेट हिमालय से, और ये जो है जल विभाजन का काम करता है चेनाब, ब्यास और रावी के बीच में। इसकी जो उत्तर में है वो है चेनाब, इसके दक्षिण में है ब्यास, रावी और ब्यास इसके दक्षिण में है। अब बात कर लेते हैं ग्रेटर हिमालयास के बारे में, महान हिमालयास बोलते हैं जिनको। इसकी जो हाइट है वो पैंतालीस सौ मीटर से साढ़े सात सौ मीटर जो है इसकी हाइट है। और ये जो ईस्टर्न जो बाउंड्री है हिमाचल प्रदेश की वहाँ पर देखने को मिलते हैं। और जो इनको जो है सतलुज नदी द्वारा काटा जाता है, विभाजन इनका किया जाता है। इसमें जो मेन जो आपको देखने चोटियाँ मिलेगी, पर्वत चोटी देखने को मिलेगी, पराशला, द्यू टिब्बी, दिब्बी बोकरी देखने को मिलती है। और जो इसमें मेन डिस्ट्रिक्ट्स आ गए वो आ गए किन्नौर, लाहौल स्पीति और जो चंबा है उसका पांगी रीजन, रीजन जो इसमें आता है। ये जो है अपने ड्राई क्लाइमेट जोन की वजह से फेमस है। यहाँ पर जो है ड्राई फ्रूट्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, उगाए जाते हैं। जो हिमाचल प्रदेश का स्पीति रीजन है वो भी जो है ग्रेट हिमालयाज़ में ही आता है, जो ड्राइएस्ट कोल्ड ड्राई जो प्लेस है हिमाचल प्रदेश का वो है स्पीति, क्योंकि यहाँ पर जो है सबसे कम वर्षा या नामात्र वर्षा होती है। अगर वर्षा होती भी है तो वर्षा ना होकर वो बारिश, बर्फ़बारी ही होती है। अब बात कर लेते हैं इनर हिमालयास या ट्रांस हिमालयास के बारे में। ये भी जो है ग्रेट हिमालयास का ही पार्ट है और इसमें जो है इसकी जो हाइट है वो सात हज़ार मीटर से अधिक ही है। और इसमें जो है दर्रे आ जाते हैं, रोहतांग दर दर्रा, परांगला दर्रा, बारालाचा दर्रा, कुंजुम दर्रा, शिपकिला दर्रा, जो कि जहाँ से कि हिमाचल प्रदेश में सतलुज नदी एंटर करती है, सतलुज नदी एंटर करती है। और इसमें जो मेन मेन चोटियाँ हैं, पर जो चोटियाँ हैं वो आ जाती है शिला, जो कि हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊँची चोटी है, जिसकी हाइट सात हज़ार छब्बीस मीटर है, किन्नौर में देखने को मिलती है। रियो पुरगिल हो गई और शिव की चोटी हो गई, ये जो चोटियाँ हैं वो जो है ट्रांस हिमालयास में देखने को मिलती है। जांस्कर श्रेणी भी इसी का ही इसी का ही पार्ट है। तो आज हमने जो देखा वो देखा हिमाचल प्रदेश का ज्योग्राफिकल डिवीज़न के बारे में हमने देखा, जिसमें कि जांस्कर हिमाचल प्रदेश के ईस्टर्न ईस्ट में पड़ है है स्थित, और ग्रेट हिमालयास है, पीर पंजाल है, धौला धौलाधार है, शिवालिक रेंजेस है, इन सभी के बारे में हमने पढ़ा। आई होप आप सभी को इस वीडियो से बहुत कुछ जानने को मिला होगा। Thank you.